इसमें हूं रिंकी और आप देख रहे हैं रिंक्स चॉइस चैनल जिस पर मिलती हैं आपको पूरे भारत में निकलने वाली हर एक सरकारी नौकरी की जानकारी साथ ही ऐसी इन्फरमेशन जो जानना आपके लिए बेहर ज़रूरी है मैं लेकर आती हूं आपके लिए हर रोज व्लॉक्स भी आजकल हमने शुरू कर दिये हैं तो व्लॉक विडियो भी आपको देखने को मिलरी होगी मेरी फैically की से और मुझसे जड़ी सी विडियो मैंने डालना शुरू कर दिया है इस चैनल पर आप विडियोज सकते हैं Ringsक्ष Ministries चैनल पर ही व्लाग वीडियो को आप मज़़ा ले सकते हैं और मेरे क्यों कि जानकरी भी आपको लगातार मिलती रहेगी हमारे इस चैनल पर तो आज मैं फिर से हज़िर हूं आपके लिए एक और नौकरी की जानकरी लेकर जो कि B.A.D. या D.P.T. वालों के लिए एंटीटी वालों के लिए और D.A.D. वालों के लिए है teacher की भरती है, यह teachers की भरती है, कहां निकालेगी यह भरती है और किस तरह की यह भरती है, कैसी यह नौकरी है, कैसे मिलेगी आपको यह नौकरी क्या करना पड़ेगा आपको इसके लिए और क्या है पूरा process, eligibility criteria, क्या है सब कुछ आपको इसी वीडियो में पता चलेगा जैसा कि मैं आपको हर एक नौक्री के बारे में इन्फॉमिशन देती हूँ वैसे ही आपको इस नौक्री के बारे में पूरी डीटेल में जानकारी मिलेगी लेकिन इससे पहले मैं कहुँगी अगर आप CRPF, AWADI, चेनई में यह भरती निकाले गई है तो इसके द्वारा यह भरती निकाले गई है अब आगे बात करते हैं Group Centre की requirement है और जनली requirement है female trained teachers की महिलाओं के लिए खासकर यह भरती है सिर्फ महिलाओं के लिए female trained teachers की भरती है for Montessori school में of GC CRPF, AWADI, चेनई में purely on temporary and contractual basis है यह भरती during the contractual period they will be paid honorium of Rs.8,250 per month जो की fix है The following are the terms and conditions कौन इसके लिए apply कर सकता है अगर आपके पास कोई degree है D.Ed की या फिर D.P.T.Ed की या फिर entity training आपने लिए है Montessori की training लिए है या फिर अपने B.Ed किया हुए तो आप इसके लिए apply कर सकते है बाकी की requirement, experience और skills की अगर बात करें तो minimum यानि की कम से कम दो साल का experience आपको होना चाहिए as per primary teacher दूसरा है Montessori या फिर आपके पास entity का certificate होना चाहिए English, Hindi and Tamil must be non-language to read, speak and write English, Hindi and Tamil आपको आना बहुत ज़रूरी है तभी आप इसके लिए eligible होंगे proficient in computer specially in Microsoft और office tool etc तो आपको proficiency होनी चाहिए आपकी computer specially in Microsoft office आपको आना चाहिए vacancies इसमें निकाले गई है चार और दो vacancies है रिजव इसमें से तो आप यह मत सोचिए कि vacancies बहुत काम है कितने लोग इसके लिए apply करेंगे पता नहीं आपको नौकरी मिलेगी की नहीं अगर आप इसके लिए apply करना चाहते हैं पूरी तरह से इसके बाद जाएगा तो वो reject हो जाएगा यह last date है further apply candidates may report for interview on फिर interview के लिए बुलाए जगा आपको 4 जून 2019 को office of the DIGP GCCRPF यहीं पर आपका interview होगा चेनई 65 at 1000 hours along with the bio data and original educational experience certificate आपको ले जाने होगे bio data ले जाना होगा आपको अपना जब interview होगा आपका और इसके बाद आपको अपने original certificates भी ले जाने होगे तब ही आप इसके interview के लिए जा सकते हैं तो बहुत बैतरीन भरती अगर आप eligible है अप्लाई काना चाहते हैं तो जरूर apply कीजिएगा और कुछ पुछना चाहते हैं इस भरती के बारे में या किसी अन्य खास भरती की बारे में आप चाहते हैं कोई और नोकरी के बारे में जा कोशिश करूंगी इसी तरह की नोकरियों की जानकारी साथ ही ज़रूरत से जुड़ी हुई information और व्लोग्स भी आपको देखने को मिलते रहेंगे रिंग्स चैनल पर कैसे लगते हैं आपको हमारे व्लोग्स अगर आप हमारी चैनल पर नोकरियों की जानकारी के साथ-साथ ले टेकंते हैं तो बताएब जरूर। कि मुझे कैसी लगी आपको मेरी व्लोगिंग और किसा इसी लगे बाइग करने चाहते हैं मेरे चैनल पर की मझे पूछना साचिट ओप करने की कोशिश करूंगे और चैनल को सब्सक्राइब करना अगर आप पहली बार मारे चैनल को यह इस तरह के चैनल है जिस पर आपको फ्री में मिलती है पूरे भारत में निकलने वाली हर एक सरकारी नौकरी की जानकारी साथी ऐसी इंफरमेशन जो जानना आपके लिए बहुत जरूरी है साथी व्लाग वीडियो आपको एंटरेटेन भी करती है तो चैनल को सब्सक्राइ जानकारी और नौकरी की इंफरमेशन साथी व्लोगिंग आपको मिलती रहेगी इंक्स चैनल पर वीडियो देखने के लिए थैंक इस सो मच फ्रेंड्स